हेलो दोस्तों, iifl wealth management के बारे में बात करेंगे। तीन बड़े कॉर्पोरेट एक्शन, bonus, dividend और STOCK SPLIT, तीनों ही इस कंपनी में होने वाले हैं। नोट करके रखिए, जनवरी 19 की तारीख गुरुवार का दिन है दोस्तों, जिस दिन iifl wealth management bonus और STOCK SPLIT की घोषणा करने वाली है और साथ साथ फोर्थ मतलब चौथा इंटरिम DIVIDEND भी डिक्लेयर करने वाली है। तो 19 जनवरी बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है, डिटेल्स आती रहेंगी, हम आपको बताते रहेंगे। तो जब हम फोर्थ इंटरिम DIVIDEND की बात कर रहे हैं तो ऑलरेडी तीन DIVIDEND कंपनी की तरफ से आ चुके हैं। जब मई के महीने में 20 रुपए, फिर जुलाई में 15 और फिर अक्टूबर में 17 रुपए के DIVIDEND की घोषणा हुई थी। मतलब 52 रुपीस का जो DIVIDEND है कंपनी के द्वारा ऑलरेडी पे हो चुका है और अभी फोर्थ DIVIDEND हमको पता चलेगा। कंपनी की अगर DIVIDEND पॉलिसी की अगर आप बात करेंगे तो जितना भी वो प्रॉफिट कमाएँगे, कंपनी ने कहा है उसका 70 से 80% जो भी है, अ, पैसा वो एज ए DIVIDEND अपने शेयर होल्डर्स को वो डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। फाइनेंशियल ईयर 21 में 70 रुपीस और 22 में 55 रुपीस का DIVIDEND कंपनी ने दिया हुआ है। अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज होने वाली है, नेम चेंज, उसको हम डिस्कस करेंगे, फंडामेंटल्स को डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप हमारा Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आ रहे हैं, इंफॉर्मेशन है, सब कुछ हम वहां पोस्ट करते रहते हैं और साथ-साथ लेटेस्ट म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियोज जो है वो भी हम शेयर कर रहे हैं एक्सक्लूसिवली सिर्फ Telegram ग्रुप में दोस्तों। अब देखिए, कंपनी का नाम अभी फ्यूचर में हो जाएगा 361 WAM करके, तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। ये जनवरी 5 से ये नाम जो है 361 WAM limited करके हो गया है, तो इसीलिए फ्यूचर में iifl wealth management भी नहीं तो 361 WAM करके नाम रहेगा। इनफैक्ट स्क्रीनर में मैं जब देख रहा था, एनालाइज कर रहा था, तो मैं भी थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था, क्योंकि iifl wealth management नहीं, अ, 361 WAM करके नाम अभी धीरे-धीरे सब जगह में पोर्टल्स में अपलोड हो रहे हैं, अपडेट हो रहे हैं, सॉरी। मार्केट कैप है लगभग 16,000 करोड़ से थोड़ा कम। कंपनी को मैं एक स्मॉल कैप कंपनी को मान सकता हूं, लेकिन अगर ग्रोथ करती रहे तो जल्दी से ये मिड कैप भी बन सकती है। ओवरऑल अभी आप शेयर प्राइस देखेंगे 1783 है, बट अगेन STOCK SPLIT और BONUS होता है, क्योंकि देखिए उसमें कुछ फंडामेंटली चेंज नहीं होने वाला है, लेकिन शेयर प्राइस वहां पर नीचे तो जरूर हो जाएगा। DIVIDEND यील्ड 3% की बता रहे हैं अभी। Strong return on capital employed और आरओई हमको देखने को मिल रहा है। डेट टू इक्विटी थोड़ा सा यहां पर ज्यादा है। कंपनी का लोन का भी बिजनेस है। फिर अगर आप पी देखेंगे 24.4, इंडस्ट्री का 26.7, ओवरऑल अगर आप देखेंगे प्रॉफिट मार्जिन लगभग 28% के आसपास यहां पर रहे हुए हैं, जब हम यहां पर देख सकते हैं iifl.
वेल्थ मैनेजमेंट के द्वारा। तो दो मेन बिजनेस है कंपनी के। पहला है जो वेल्थ मैनेजमेंट, जहां पर वो डिस्ट्रीब्यूशन, समझ लीजिए जो म्यूचुअल फंड्स हैं उनको वो डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। फिर ब्रोकरेजेस, IIFL के जो अकाउंट ओपन जैसे होते हैं, ब्रोकरेज अकाउंट जो है, डीमैट ट्रेडिंग अकाउंट, वो वाला बिजनेस। फिर एडवाइजरी का बिजनेस है कि मैनेजमेंट है, उसमें एडवाइजरी होती है कि कैसा जो पैसा है उसको मैनेज किया जाए, वो वाला काम। लेंडिंग वाला पार्ट है, इसीलिए देखिए ये मेन एक इशू है जिसकी वजह से डेट टू इक्विटी ज़्यादा है, क्योंकि जब आप लेंड करते हैं तो डेट आप लेते हैं कहीं मार्केट से, बॉन्ड्स या जो भी हो, उसके द्वारा ही आप लेंडिंग करते हैं। तो ये एक चीज़ है, ये वेल्थ मैनेजमेंट के अंदर में बिजनेस हुआ। दूसरा है एसेट मैनेजमेंट में, जहां पर अल्टरनेट फंड्स हैं, पीएमएस हैं। देखिए अगर कोई इन्वेस्टर 50 लाख या उससे ज़्यादा इन्वेस्ट कर, करता है तो पीएमएस के रूट के थ्रू में भी वो लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं। और फिर म्यूचुअल फंड भी है, IIFL के म्यूचुअल फंड्स भी आपने जरूर सुने होंगे। तो ये दो बिजनेस लाइन है मोस्टली जब हम IIFL की बात कर रहे हैं, वेल्थ मैनेजमेंट वाला और दूसरा एसेट मैनेजमेंट में, जहां पर उनके खुद के पीएमएस और म्यूचुअल फंड्स यहां पर है। कैसा परफॉर्मेंस रहा है, कैसा बिजनेस रहा है, तो अभी लेटेस्ट में अगर आप देखेंगे क्वार्टर टू में 405 करोड़ का उनका रेवेन्यू रहा है। क्वार्टर वन से क्वार्टर टू इंक्रीज हुआ है। क्वार्टर टू पिछली बार के साथ कंपेयर करें तो 362 करोड़ जो था रेवेन्यू था, जो बढ़ के 405 करोड़ हुआ। और अभी जो नंबर्स आने वाले हैं तो आप देख सकते हैं 420 करोड़ का उनका क्वार्टर थ्री में रेवेन्यू था। तो अब पता चलेगा कि कितना उनका रेवेन्यू बढ़ रहा है या कम हो रहा है। अगर ओवरऑल देखेंगे प्रॉफिट्स उनके ऑल टाइम हाई इस बार हुए हैं, जो क्वार्टर टू के रिजल्ट में 173 करोड़ के प्रॉफिट हुए हैं। और हम देख रहे हैं कि स्टेबल प्रॉफिट्स इंक्रीज हो रहे हैं और प्रॉफिट बिफोर टैक्स भी स्टेबल यहाँ पर हमको इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं 23.7, फिर 20, लगभग 27, 28.1, 25.9, 27.8, मतलब 25 से 28% के बीच में एक strong return on equity company की हमको देखने को मिल रही है। अलग-अलग बिजनेस है, वेल्थ मैनेजमेंट भी कर रही है, म्यूचुअल फंड भी कर रही है और लेंडिंग का भी बिजनेस कर रही है। साथ में फाइनल अगर आप देखेंगे छह महीनों का कैसा परफॉर्मेंस रहा है तो आप देख सकते हैं 259 करोड़ उन्होंने अप्रैल से सितंबर 2021 में कमाए थे, जो 333 करोड़ हो गए अप्रैल से सितंबर 2022, मतलब पिछले साल में। तो एक स्टेबल बिजनेस है, कुछ बिजनेस ऐसे भी हैं जो हमेशा कैश जनरेट करने वाले हैं। इंटरेस्टिंग बिजनेस है दोस्तों। बाकी 19 जनवरी का वेट करेंगे जब और ज़्यादा डिटेल्स आएगी, क्योंकि बहुत सारे इवेंट्स होने वाली है जहां पर कंपनी DIVIDEND है, STOCK SPLIT है, BONUS है, सबका अनाउंसमेंट करने वाली है। तो अर्ली फाइनेंशियल AZadi में हम इन सब चीज़ों पर नजर रखेंगे। चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा। धन्यवाद, thank you.